करेंगे तो teenager अने वाले साथ दिनों में डुअद्र प्रिवेबर करेंगा और गांधी नगर में 42.4 maximum temperature रिलाइज हुआ है और फोरकास्ट की बात करेंगे तो अहमदाबाद और गांधी नगर के लिए maximum temperature करेंगे जहां पर सबसे ज्यादा maximum temperature रिकार्ड हुआ है तो वह है अहमदाबाद 42.6 और जो विंड की डारेक्शन होगी लेंड पर प्रिवेल करेंगी पूरे गुजराती स्टेट में वह साथ वेस्टर्ली विंड करेंगी आज जो एहमदाबाद में क्लावडी कंडिशन बनी रहेगी और अरभीन सिस्टे मौसर आ रहा है रेंड नहीं होगी फिर भी क्लाउड बना रहेगा तेंपरेचर और गांदी नगर दोनों जंगे के लिए 43 डिग्रेस का एक देंटेंशी है वो डिकरेजिंग तो जो मैसम टेंपरेचर डिक्री यह वह वह एकसे दोडी। celsius पूरे गुजरात पूरез और बात करेंगे तो बने सकांथा कच पाटन और सुरेंदर नगर के लिए दे लिए आज और कल के लिए और सबसींट करेंगा आने वाले तीन दिनों के लिए और उसकी तो गी है कीश से किलो मीटर पर पूरे गुजरात लैंड रिजन के लिए और मैक्सम टेंपरेचर ये लाइज की बात करेंगे तो आहमदाबाद में 42.6 और गांधिनगर में 42.4 और फॉरकास्ट की बात करेंगे तो एमदाबाद और गांधी निगर के लिए मैक्सम टेमटरेशचर तो 43 डूनों के जगें के लिए मेक्सम टेपरेचर का प्रकास्ट जाए गया और और पूरे गुजराती रिजिन की बात करेंगे जहां पर सबसे ज़्यादा मैक्सम टेंपरेचर रिकार्ड हुआ है तो वह है अमदाबाद 42.6 और जो विंड की डारेक्शन होगी लेंड रिजन पर प्रिवेल करेगी पूरे गुजुराती स्टेट में वह साथ वेस्टरली विंड प्रिवेल करेंगी आज जो एहमदाबाद में क्लावडी कंडिशन बनी रहेगी और अरभीन सिस्टे मौसर आ रहा है रहें नहीं होगी फिर भी क्लावड बना रहेगा कि बनागांदी तका टेंप्रेचर अहमदाबाद और गंदी नगर दोनों जगहें के लिए उस एक से लिए और डिग्रेचर तो जो टेंडेंसी है वो टेंडेंसी है तो जो टेंपरेचर डिक्रीज होगा वह एक से दो डिवरी सेल्चेस फुरी गुजरात रिजन में डिक्रीज होगा आने वाले पाहुंचने